जर्मनी ने रॉकी भारत को अर्जुन टैंकों की इंजन की सप्लाई लड़ाइयों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए बनाए गए। भारत के अर्जुन टैंक प्रोजेक्ट को जर्मनी ने बहुत बड़ा झटका दिया और ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि अर्जुन टैंक के लिए इंजनों की डिलीवरी में कम से कम चार सालों का देरी हो सकती है, जो भारत के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। भारत के अर्जुन मुख्य युद्धक टैंक का उत्पादन इतिहास उतार चढ़ाव वाला रहा है। हालांकि दावा तो किया गया है कि एमटीयू मिसाइल प्रोडक्शन की वजह से अर्जुन टैंक की इंजनों के निर्माण में देरी हो रही है, लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना है कि यह देरी मोदी सरकार के खिलाफ बदले की कार्रवाई हो सकती है। हालांकि जर्मनी में इंजन निर्माण में हो रही देरी भारत में स्वदेशी इंजन के निर्माण का दरवाजा खोल सकता है, लेकिन इसके लिए काफी ज्यादा मेहनत और टेक्नोलॉजी हासिल करने की जरूरत होगी। भारत ने अपने अर्जुन टैंक के बेड़े को विस्तार देने के लिए काफी संघर्ष किया है और किसी हथियार के लिए भारत का यह सबसे ज्यादा समय तक चलने वाला संघर्ष है, क्योंकि इसे इतनी शक्तिशाली बनाया जा रहा है कि यह दुश्मन खेमे में तबाही मचा सकता है। जर्मनी ने संकेत दिए हैं कि Arjun mark one A tank के लिए आवश्यक महत्वपूर्ण इंजन प्रदान करने में लगभग चार साल की देरी हो सकती है, जो भारत के एमबीटी प्रोग्राम के ऊपर काला साया जैसा है। भारत का अर्जुन टैंक प्रोजेक्ट क्या है? साल 2021 में भारत ने 118 Arjun mark one A main battle tank MBT के लिए सात हज़ार पांच सौ तेईस करोड़ रुपए यानी करीब 900 मिलियन डॉलर का ऑर्डर दिया था और इस टैंक को अक्सर हंटर किलर कहा जाता है। Arjun M K one A Arjun M K one मुख्य युद्धक टैंक का एडवांस वेरिएंट है, जो वर्तमान में भारतीय सेना की सक्रिय सेवा कर रहा है। अर्जुन मार्क एक ए मार्क वन से ज्यादा अपडेटेड और एडवांस है और इसमें कई स्वदेशी उपकरण लगाए गए हैं, लिहाजा इसकी मार्क क्षमता काफी ज्यादा होने के साथ साथ शक्तिशाली 120 मिमी राइफल वाली बंदूक और कंचन कवच जैसी नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। इन शक्तिशाली मशीनों का निर्माण चेन्नई के अवधि में भारी वाहन फैक्ट्री में किया जाता है। हालांकि इंजन की उपलब्धता में कमी के कारण इन टैंकों की समय पर डिलीवरी फिलहाल खतरे में पड़ गई है। इन टैंकों के बाकी हिस्सों का निर्माण भारत में होता है, जबकि जर्मनी की हथियार कंपनी से इनकी इंजनों की सप्लाई की जाती है और कंपनी ने ऑर्डर पूरा करने में काफी देरी का संकेत दिया है, जिससे निर्धारित डिलीवरी के लिए चुनौतियां खड़ी हो गई हैं। जर्मन कंपनी से कम से कम चार सालों की देरी के संकेत मिले हैं। हालांकि भारत के पास पहले अर्जुन टैंक के पहले ही कई इंजनों की डिलीवरी हो चुकी है और रिपोर्ट के मुताबिक कम से कम 118 नए टैंकों के निर्माण पर असर नहीं पड़ेगा। यह कोई पहली बार नहीं है जब जर्मनी ने इंजनों की आपूर्ति को लेकर धोखा दिया है। यह पहले भी झटके दे चुका है। इससे पहले भी जर्मन सरकार ने भारत को इंजन निर्यात के लिए BAFA Federal Office for Economic Affairs and Export Control की मंजूरी रोक दी थी, जिससे स्वदेशी जोरावर लाइट टैंक प्रोटोटाइप का निर्माण प्रभावित हुआ था। जिसके बाद भारत को अक्टूबर 2023 में टैंक इंजनों के लिए अमेरिकी कंपनी कमिंस की ओर रुख करने के लिए मजबूर होना पड़ा था।
उस समय जर्मनी ने भारत को टैंक इंजनों की आपूर्ति रोकने के फैसले के पीछे के कारणों की जानकारी नहीं दी थी और अगर दी भी होगी तो उसे सार्वजनिक नहीं किया गया। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।